हेलो फ्रेंड्स, एक अच्छी और मस्कुलर बॉडी बनाने के लिए आपको अपने खान पान और अपने डाइट और एक नियमित एक्सरसाइज का खास तौर पे ध्यान रखना होता है। बट आजकल के भागदौड़ की ज़िंदगी में अनडिसिप्लिन्ड लाइफस्टाइल, अनहेल्दी फूड एक कॉमन सी बात है जिसे अधिकांशतः लोग नज़रअंदाज कर देते हैं। बट इनसे होने वाले जो प्रॉब्लम्स हैं काफ़ी क्रिटिकल होते हैं और उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते हो। गैस हुआ, एसिडिटी होना, अपच होना, पेट में दर्द, छाती में जलन या पेट में भारीपन, खट्टी डकारें, ये सब कॉमन है प्रॉब्लम्स। बट इन सभी प्रॉब्लम से अधिकांशतः लोग झेल रहे हैं, जिसके चलते आप सही से Bodybuilding नहीं कर पाते हो या Bodybuilding आप करते हो और कोई भी डाइट आप यूज करते हो तो आपके शरीर में सही ढंग से वो नहीं लगता है। तो इन सब चीज़ों को दूर करने के लिए एक मैं बेहतरीन नुस्खा बताऊंगा, होम रेमेडीज़ आज के वीडियो में लेकर आया हूं, जिससे आप इन समस्याओं को कम कर सकते हैं या यूं कहें कि हम इन सभी समस्याओं से छुटकारा भी पा सकते हैं। तो आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये जो होम रेमेडीज़ है इसका नाम है अजवाइन। अधिकांशतः लोग के किचन में ये मिल जाएगा। यदि अजवाइन को हम सही तरीके से इस्तेमाल करें तो आप गैस, एसिडिटी, अपच, चेस्ट में जलन, बीपी को कंट्रोल कर सकते हो, वेट लॉस में इसका यूज हो सकता है और नॉर्मली जो बैक्टीरियल और फंगल इन्फेक्शंस हैं इनसे निजात पा सकते हैं। इनके इस्तेमाल के बहुत सारे तरीके हैं, मैं इन तरीकों को इस वीडियो में बताऊंगा आगे। उससे पहले हम लोग जान लेते हैं, ये बस एक ट्रिक है जिससे कि आप अपना डाइजेशन सिस्टम को इम्प्रूव कर सकते हो ताकि जो भी आप खाएं वो आपके शरीर में सही ढंग से लग सके। बट ऐसा नहीं है कि आप इनको धड़ल्ले से यूज कीजिए और कुछ भी खाते रहिए, वो आपका डाइजेशन सिस्टम को सही कर देगा, आपका Bodybuilding में काफ़ी हेल्पफुल हुआ, ऐसी बात नहीं है। आपको अपने डाइट पे अच्छा खासा ख्याल रखना होगा। अब बाहरी जो भी फास्ट फूड हैं इन सबको इग्नोर करना पड़ेगा और सही ढंग से सही समय पर जगना होगा। उसके अलावा एक्सरसाइज वगैरह करना होगा और सही ढंग से अपने खाना पर ध्यान देना होगा। यहाँ तक कि आपको ये जानना होगा कि ये आपको डाइजेशन सिस्टम में अच्छे बैक्टीरियाज कौन से फूड्स यूज करने से बनते हैं। इसके अलावा जो पाचक रस होता है, एंजाइम्स होते हैं जिससे खाना सही ढंग से पचता है, वो क्या खाने से एंजाइम तैयार होते हैं। इसके अलावा जो भी आपका डाइजेशन सिस्टम है, फाइबर, फाइबर जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल है आपके डाइजेशन सिस्टम के लिए, फाइबर कौन-कौन से खाना को यूज करने से बनता है, इन सारी चीज़ों को ध्यान देना होगा।
तो अजवाइन को सही ढंग से इस्तेमाल करने के लिए इसे सबसे पहले है हल्का फ्राई कर लें और फ्राई करके इसको पाउडर बना लें और डेली खाना खाने से एक घंटा पहले या एक घंटा बाद दो टाइम या एक टाइम इसको रोज़ाना यूज कर सकते हैं पानी के साथ। इसके अलावा यदि उस तरह नहीं हो पाता है तो एक गिलास पानी में एक या दो चम्मच अजवाइन को डालकर उसको अच्छे ढंग से बॉयल करें और छान कर उसको खाना खाने के एक घंटा पहले या आधा घंटा बाद इसको ज़रूर सर्व कर लें। तो I think दोस्तों आपको इस वीडियो में कुछ सीखने को ज़रूर मिला होगा, कुछ नया जानकारी मिला होगा। मिलता है फिर नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।